Everyone, welcome to my channel learning with Dr Simpi. और आज मैं आपको Haryana state board of technical education का जो कल मैंने नोटिफिकेशन बनाया था रिगार्डिंग that of exam, उसका नोटिफिकेशन HSBT की वेबसाइट पे आ गया है और साथ ही साथ कुछ नए नोटिफिकेशन भी आया है जिसकी जानकारी मैं देने जा रही हूँ। अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन हो तो जल्द से जल्द आपको मिल जाए। तो सबसे पहले जो कंडक्ट ऑफ एग्जामिनेशन के लिए आया है कि जैसे पहले कोविड नाइन्टीन की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग जो इंटरमीडिएट सेमेस्टर के स्टूडेंट थे उन्हें प्रमोट कर दिया गया था और जो बाकी सेमेस्टर के स्टूडेंट थे उनके पहले ऑनलाइन एग्जामिनेशन भी लिए गए थे, लेकिन नेटवर्क कनेक्टिविटी और सब देखते हुए और कुछ नालायक बच्चों का जो पढ़ नहीं पा रहे थे, पढ़े नहीं थे और उनके भी ऑनलाइन एग्जाम की वजह से एक्स्ट्रा अच्छे मार्क्स आ गए थे। ये बात मैं नहीं कह रही हूँ, ये HSBT कह रही है। उनके अकॉर्डिंग तो उन्हें ये लगता है कि जो एग्जामिनेशन है वो ऑफलाइन मोड के एग्जामिनेशन ज़्यादा अच्छे रहते हैं in comparison to online exam for evaluating the student. और डी फार्मेसी के लिए जो पीसीआई गाइडलाइन जो 9 जुलाई 2020 को जारी की गई थी उसके अकॉर्डिंग जो उनके एग्जाम है वो ज़रूर होने चाहिए और उन्हें डिप्लोमा तभी मिलना चाहिए जब वो दोनों फर्स्ट और सेकंड ईयर के एग्जामिनेशन में पास हो जाएं। तो इन सब बातों को देखते हुए उन्होंने ये डिसाइड किया है, जो कि कल मैंने नोटिफिकेशन जो एक बच्चे ने भेजा था तो मैंने आपको दिखाया था कि थर्ड और फोर्थ समय जो मतलब ये देखिए ये, ये भी कह रहे हैं कि जो जेई मेंस के एग्जाम हुए थे 20 जुलाई 2021 से 27 जुलाई, वो भी बहुत अच्छे से ऑफलाइन मोड में कंडक्ट हो गए और नीट और जो अदर एग्जाम है वो भी ऑफलाइन मोड में कंडक्ट कराए जाएंगे। तो इन सब को देखते हुए वो ये चाह रहे हैं कि टर्मिनल सेमेस्टर के जो एग्जाम है फर्स्ट और सेकेंड ईयर एग्जाम जो है वो 9 अगस्त से स्टार्ट कर दिए जाएंगे और 9 अगस्त से स्टार्ट जो किए जाएंगे वो ऑफलाइन मोड में एग्जाम स्टार्ट किए जाएंगे और जिससे अगस्त में हो जाएं आपके एग्जाम और जो लेटरल एंट्री के थ्रू बीटेक में एडमिशन लेना चाहता है तो वो भी आसानी से उसमें एडमिशन ले सके। और इंटरमीडिएट स्टूडेंट जो हैं उनको क्या कर दिया जाए, प्रमोट कर दिया जाए, ये सब लिखा है इसमें। अब देखिए ऑफलाइन एग्जाम ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ऑफलाइन एग्जाम जो होंगे first year of D pharmacy of 2020 batch only, उसके ऑफलाइन एग्जाम होंगे। Second year of D pharmacy of 2019 batch only और six semester of 2018 batch only, second semester of level of D vocational courses और eight semester of part time courses, इन सब के एग्जामिनेशन जो है वो ऑफलाइन मोड में होंगे। अभी उनका दे दिया गया है। और रीअपियर जो स्टूडेंट हैं उन्हें पीसीए फॉर्म जो है उनका उन्होंने भरा है और उनके एग्जामिनेशन भी जल्द से जल्द कराए जाएंगे जैसे ही फिजिबल होगा। अगर वो अभी थोड़ा लेट कराएंगे या कैसे भी कराएंगे तो उनको उसके लिए फ़ी दोबारा से पे नहीं करनी होगी, वही फ़ी उनकी कंसीडर की जाएगी और उनके एग्जाम जल्द से जल्द सिचुएशन को देखते कराए जाएंगे।
इसके अलावा जो आया है वो आया है D vocational diploma of vocational courses की डेट शीट जारी कर दी गई है वेबसाइट पे, जिसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। सिमिलरली डेट शीट जो है टेक्निकल एजुकेशन के जो हैं, देखिए ये सब जैसे पहले आती है आर्किटेक्ट की, ऑटो, केमिकल, सिविल इंजीनियरिंग, सबकी 9 अगस्त मॉर्निंग से पेपर स्टार्ट होंगे ऑफलाइन मोड में सिक्स सेमेस्टर के। देखिए सिक्स सेमेस्टर की डेट शीट ये जारी कर दी गई है, क्योंकि अभी जो एग्जाम होंगे सिक्स सेमेस्टर, एट सेमेस्टर जो कॉरस्पॉन्डेंस बच्चे हैं और वोकेशनल बच्चे हैं उन सब की डेट शीट आ चुकी है और उनके जो एग्जाम होंगे वो ऑफलाइन मोड में एग्जाम होंगे। तो ये लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है, अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, I will help you. और आपको ये लग रहा होगा कि मैंने जो वीडियो बनाई उसमें थोड़ा डिले कर दिया है, ये तो न्यूज़ पुरानी होगी। तो जब मैं जैसे ही अपने कामों से फ्री होती हूँ, क्योंकि मैं जॉब करती हूँ, तो उसके बाद मैं ये वीडियो बनाती हूँ आपके लिए। So thanks for watching and please like, share and subscribe my channel for latest information.